हालो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करता हूँ काफी अच्छे होंगे तो दोस्तों जो की विराट कोली इसके इंवेस्ट कर रखे अपने पैसे 15 मई से लेकर 17 मई के बीच में यह आई प्यो ओपन रहेगा तो इस वीडियो के अंदर हम पूरा रिव्यू करेंगे इस आई प्यो का और जानेंगे कि क्या इस अप्लाय करना चुछ यह नहीं करना चुछ और करें तो Listing Gains के इसाब से यह Long Tim के साब से सबसे पहले है इसका Gray Market की प्रिमियम देखेंगे इससे हमें Listing Gains का अंदजा हो पाईगा फिर इस company की डिफेलad के बारे में जानेंगे मतलब यह company क्या काम करते है कौनसे 섹्टर की और कि कम्पनी है future कैसा रह सकता है फिर इसके Financials और fundamentals के के बारे में जानेंगे मतलब कंपनी profit making है या loss making company है और अपने जो भी competitors है उनसे महंगी है या सस्ती है फिर इस IPO की details के बारे में जानेंगे और अंत में हम जानेंगे कि क्या इस IPO में हमें apply करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और करें तो listing gains के इसाब से करें या long term के इसाब से सारी चीजे हम clear करेंगे इस वीडियो के अंदर वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों टेलेग्राम इंस्टाग्राम और फ्री में डीमेट अकाउंट सब की लिंक description के अंदर आपको मिल जाएगी सबसे पहले GMP ग्रे मार्किट का premium और GMP देखिए दोस्तों अंदाज़ा इसको अंदाज हमान करी चले है तो इसकी GMP अभी 60 रुपे पर शेयर चल रही है 55 शेयर का यह लॉट है तो करीबन 3300 तीन अजार 300 रुपे जैसा हमें एक लॉट पर आज की तारिक में फाइदा देखने को मिल रहा है परसेंट इस वाइस 22 परसेंट जैसी GMP बदा रही है म इस कारण यह कंपनी जादा चर्चा के अंदर है फिर इस कंपनी की डीटेल्स के बारे में बात करें तो दिसंबर 2016 के अंदर यह कंपनी इंकॉर्परेट हुए थी करीब करीब 7 साल 7 यह हो चुके हैं अपने सेक्टर के अंदर ज्यादा पुरानी कंपनी नहीं है क्योंकि इ जो इंस کंदिर मोटर मोटर इंशॉरेंस चैसे कार है आइक हैं का इंशॉरेंस होता है घ्ल्थ इंशॉरेंस है । मे rape ने चीज आप ध्यान में में लेगा जनरल इंसहांजु माली कंपनी है इसyear को Infinite Ov जो भी companies होती है उसके अंदर private sector की जो गमनिया उनका जो हिस्सेदारी है 53% की मतलब 13% की हिस्सेदारी private companies की है जिसके अंदर private companies के अंदर अगर कहें तो new India new India insurance उसका 13% की हिस्सेदारी है मतलब market share है ICIC Lombard वो है 8.67% 8.67% की हिस्सेदारी है उसका market share है फिर बजाज आलियांस का 7.69% 7.79% बजाज आलियांस की हिस्सेदारी है फिर दोस्तों अगर go digit की बात करें तो लगबग 1.5-2% की हिस्सेदारी है go digit के general insurance के अंदर तो काफी अभी कम हिस्सेदारी है छोटी company है revenue के मामले में यह भी काफी छोटी company है अपने जो भी यह competitor है उनसे total इसके पास 74 products है मतलब यह जो insurance products है 74 है और यह sector गर बात करें तो competitive sector है बहुत ज़्यादा companies listed भी unlisted companies भी खूब है और इसके अपने competition खूब ज़्यादा है और यह अपने sector के अंदर छोटी company है अभी शुरुआती phase के अंदर market share इसका छोटा है तो अभी यह थोड़ा से इसके लिए negative point है कि यह थोड़ी सी पीछे है बाके companies अच्छी ची companies already अच्छी listed है फिर financials और fundamentals के बारे में जाने है मतलब 2021 से 2023 तक दिये गए है तो अगर इसके assets देखते हैं तो सालदर साल उसमें growth देखने को मिल लिए है लगबग डबल हुए है revenue की बात करें तो इतने साल negative revenue था FI22, FI23 के अंदर इसका revenue भी positive हुआ है FI23 के अंदर जो इसका revenue है करीब-करीब 49 crore 39 crore रोपीज का बहुत कम है और अभी December तक 2023 तक नौ महीनों के अंदर 130 crore के असपास इसने revenue generate किया है अभी एक साल के अंदर अची growth देखने को मिली है profit की बात करें तो profit लगातार ये loss making company थी FI23 के अंदर profit के अंदर लगबग 35 crore का असपास का profit है profit margins लगबग 90% के आसपास 90% के आसपास निकल करा रहे है ये मुझे थोड़ा सा अच्रे जवाला लगा और December 9 महीने तक 139 crore का profit है यहाँ भी profit margins लगबग 100% के आसपास है मदब कोई भी खर्चा नहीं ये पता नहीं मुझे थोड़ा समझ में नहीं आया बहुत ज़्यादा है और 663 का P.E. इसलिए है क्योंकि इसका profit अभी बहुत कम है छोटी कंपनी है आगे अगर growth करेगी उसके बाद क्या है कि actual valuation समय पथा चलेगी पर अभी के हसाथ से बहुत महेंगा P.E. है और revenue इसने 233 में जनरेट किया सब्सक्राइब करेगी तो उनसे काफी चोटी कंपनी है तो बहुत महेंगी है तो ओवरॉल फाइनेशली और फंडामेडली देखें फाइनेशली भी ठीक ठाक है और फंडामेडली वागेरा देखें तो भी महेंगी वैलिएशन्स है फिर दोस्तो इस IP की डीटेल्स के बारे में जानते है तो 15 माई से लेकर 17 माई के बीच में ये IP open रहेगा face value है इसकी 10 रुपे पर शेर और उसका price band है 258 रुपे से लेकर 200 बहुत ता रुपे की बीच में 55 शेर्स का ये lot है total issues है 2614 करोड रुपे का जिससाब से company है उससे इससे इससे काफी बढ़ा है fresh issue है 1125 करोड रुपे के OFS के जड़ी है 1490 करोड रुपे की इससे इदारी इसके कुछ investors है या promoters है वो कुछ sell करेंगे इसके इंदर साइध विराट कोली sell नहीं कर रहे है रीटेल पोर्शन 10% का है लिस्टिंगेड है 23 मतरथ 23 ओप में कोई शेर मार्किट के इंदर लिस्ट हो जाएगा तो यह होगे पूरे IP योगी डीटील अब सबसे में सवाल ही जाता है कि क्या इस IP में अपलाई करें या नहीं करें और करें तो लिस्टिं गेंज के साब से करें या लॉंक टम के साब से उससे पहले आपके पास से आपके फैमिली मेंबर में किसी के बास भी दिमेट अकाउन नहीं है या खुल वाना जाते है उसकी लिंग डिस्क्रिप्शिन के अंदर आपको मिल जाएगी सबसे पहले लिस्टिंगेंस के साफ से तो अभी GMP 22% के आसपास चल रही ठीक है पर अभी हमें एंकर लिश्ट का वेट करना चाहिए और अभी बड़े बड़े नाम बले इसके इंदर सामिल हो तो बड़े नाम पर हमें नहीं जाना है एंकर लिश्ट का वेट करना चाहिए फिर क्या है कि लॉंग टर्म के साफ से पॉजिटिव नेगेटिव देखें तो पॉजिटिव मुझे विश्यस तो कुछ नजर नहीं है हाँ पॉजिटिव के इंदर इंदर इंवेस्टर्स लिस्ट में इंदर विराट खोली का नाम है य क्या ही कि पीवाइस देखे तो वैलुएशन भी वो सस्ती वैलुएशन पर है यह काफी महंगी वैलुएशन पर आई प्यो लेकर आ रहे हैं वैलुएशन दो थोड़ी सस्ती करनी चाहिए थी बाकि इसके लावा इसकी रिटर्न और नेट पर्त कम हैं फाइनेशली फंडाम पर यह बहुत पीछी कंपनी है तो देखे ओवरॉल जो हम डेटा देख रहे हैं उससाब से तो यह बही नेगेटिव नजर आ रहा है कंपनी दमदार नजर नहीं आ रही है बाकि हां भी हमें एंकर लिस्ट का वेट कर लेना चुई है क्योंकि इसके अंदर बड़े-बड़ इन्वेस्टर्स का अच्छा जाना माना नाम है तो एंकर लिस्ट अगर अच्छी आती है तो हो सकता है थोड़ा बहुत हमें लिस्टिंग इंस वगिरा देखने को मिल जाए बाकि अगर यह कंटीनियो ग्रोथ रखती है जैसा एफ़ए 23 में इसने ग्रोथ बनाई है फाइन चैनल को मिल दोस्ति हो ग्रोचेश बसक्षाइ चैनल को सब्कर लें मिलते हैं दोस्तों य॥ो एंगलेब भी आणि हो दो